हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ एक ऐसी रेसिपी जो खाने में होती है बहुत ही स्वाद, बहुत ही टेस्टी और जो कि आप बिना कुछ सोचे समझे इजीली घर पर बना सकते हैं, जो कि घर के सामान के साथ बन जाता है। तो हाँ, पर उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया क्या? नहीं किया? तो चलो कोई बात नहीं, अभी फटाफट से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, तभी आपको मेरे चैनल पर आने वाली आगे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलेगी। तो चलिए फिर रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर paneer 65 बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर जो है मैंने पनीर लिया है। अब पनीर को जो है मैं कट कर लूँगी क्यूब्स की शेप में। और पनीर को आप जैसे कि साइज़ में रखना चाहते हैं, वैसे कि अगर हम paneer 65 जो हम बनाते हैं ना, उसमें थोड़ा जो पनीर होता है उसकी जो थिकनेस यानी वो थोड़ा बड़ा-बड़ा ही हम काटते हैं, क्योंकि जब हम इसे बनाएंगे और मुंह में जाते जो स्वाद आएगा ना पनीर का, वो इसमें रहना चाहिए, इसीलिए थोड़े बड़े-बड़े पीसीज ही काटते हैं पनीर के। और लीजिए अब जो है मैंने इसे क्यूब्स की शेप में काटा है पनीर को, और देखिए बिल्कुल एकदम परफेक्ट शेप आई है। अब जो है मैं बाकी पनीर भी ऐसे काट लूँगी। और लीजिए मैंने सारा पनीर जो है बाउल में डाल दिया है। अब इसमें जो है मैं नमक डाल देती हूँ ताकि नमक जो है इसके अंदर अच्छे से जाए और एकदम बढ़िया स्वाद आए। नमक स्वाद अनुसार ही डाला है। उसके बाद इसमें मैंने डाली है कश्मीरी लाल मिर्च, जो कि खाने में बिल्कुल भी तीखी नहीं होती, कलर के लिए बहुत अच्छी होती है, जैसे कि अब बच्चों के लिए हम बनाते हैं तो आप यही वाली मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैंने हल्दी डाली है कलर के लिए। उसके बाद इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा गरम मसाला, बहुत ही बढ़िया स्वाद दे देगा हमारे paneer 65 को। उसके बाद यहाँ पर जो है मैंने डाला है धनिया पाउडर और उसके बाद जो है मैंने जीरा पाउडर डाला है। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही स्वादिष्ट टेस्ट दे देते हैं हमारे paneer 65 को ये सब मसाले। और इसके बाद इसमें मैंने डाले हैं कुछ कड़ी पत्ते, बारीक काट काट के मैंने रख लिए थे। ताज़े हरे धनिया भी जो है मैंने चॉप करके इसमें डाल दिया है। और अब मैं इसमें डालूंगी अदरक लहसुन का पेस्ट, जो कि बहुत ही खुशबूदार बना देगा हमारे paneer 65 को और खाने में भी लजीजदार बना देगा। तो अब मैं इन सबको जो है अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अगर देखिए जैसे कि मैंने चम्मच से इसे मिक्स करने की कोशिश करी, ये नहीं हुए ना, आप भी बिल्कुल वैसे मत कीजिएगा। मैं मैंने आपको बताने के लिए ही किया है, क्योंकि अगर आप इसे चम्मच से मिक्स करेंगे तो हमारे जो पनीर है वो टूट जाएंगे और जैसे कि हमें paneer 65 चाहिए है वैसे वो नहीं बनेंगे। तो हम हाथ से ही इसे जो है अच्छे से मिक्स करेंगे, जितने मसाले हैं हम पनीर पे कोट करेंगे। अब जो है बाइंडिंग के लिए इसमें मैं डालूंगी 2 चम्मच के करीब कॉर्नफ्लावर।
कॉर्नफ्लावर से एक बहुत ही बढ़िया बाइंडिंग आ जाएगी हमारे पनीर को और एक वो टूटेंगे भी नहीं। और crispy बनाने के लिए यहाँ पर जो है एक स्पेशल इंग्रेडिएंट डालूंगी जो कि है चावल का आटा। बहुत ही crispy बना देगा हमारे paneer 65 को, जब मुंह में जाते ही एकदम crunchy वो जो आवाज़ आती है ना बिल्कुल वैसे ही आएगी। और इसमें मैंने डाला है नींबू का रस, जो कि कोटिंग करने के लिए टाइम पे हमें जहाँ हम पानी का यूज़ करते हैं हम नहीं करेंगे, क्योंकि हमने जैसे कि नम-, पनीर के ऊपर भी पानी डा-, नमक डाला था तो उसने भी थोड़ा सा पानी यहाँ पर छोड़ा है और जो नींबू का रस है उसी से ही आप इसे मिक्स कीजिएगा तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और देखिए कितना ज़बरदस्त जो है जो भी हमने एक, अ, कोटिंग बनाई थी इसकी वो पनीर के ऊपर एकदम अच्छे से कोट हुई है। अब हम इसी स्टेज पे इसको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने पैन में ऑलरेडी ऑयल डाल दिया था और एकदम हाई फ्लेम पे जो है इसे गर्म कर लिया है। और अब मैंने पनीर डालते ही इसे जो है, अ, मीडियम फ्लेम पे कर देंगे, क्योंकि अगर आप हाई फ्लेम पे इसे पकाएंगे तो पनीर जो है वो बाहर से तो एकदम लाल हो जाएगा, यानी एकदम ज़्यादा crispy हो जाएगा, पर अंदर से बिल्कुल नहीं पकेगा। और आप जो है इसे मीडियम फ्लेम पे ही पकाइएगा, यानी फ्राई कीजिएगा। तो अब मैंने जो है, अ, यहाँ पर पनीर के क्यूब जो है वो ऑयल में डाल दिए हैं और इसे जो है लगभग हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि इनका जो कलर है वो एकदम गोल्डन ब्राउन हो जाए और एकदम ये crunchy भी हो, तभी इनका खाने का जो स्वाद है वो बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही टेस्टी आता है। देखिए जो है एक साइड से ये थोड़े रेडिश होने शुरू हो गए हैं, यानी अच्छे से फ्राई होने शुरू हो गए हैं। और आप जब इन्हें, अ, ऑयल में जो है जब आप इसे पलटेंगे यानी दूसरी साइड से तो फ्राई करेंगे तो इन्हें ध्यान से कीजिएगा, पनीर जो है वो टूट भी जाते हैं। और देखिए इनके ऊपर कितना अच्छा कलर आया है, paneer 65 जो है हमारे बनकर कितने अच्छे से फ्राई हुए हैं। और ये खाने में भी उतने ही स्वाद होते हैं, बहुत ही टेस्टी होते हैं। अगर कोई गेस्ट आ जाता है घर पे तो आप फटाफट से ये बना लीजिएगा, गेस्ट तो बिल्कुल आपकी तारीफ ही करेंगे। और आप बच्चों को भी ये खिला सकते हैं, जैसे कि बच्चे शाम की चाय के साथ जो है ये स्नैक्स मांगते हैं तो आप ये दे सकते हैं, बहुत ही टेस्टी होते हैं और इजीली घर पर बन जाते हैं, जो भी सामान हमारे घर पर इंग्रेडिएंट्स अवेलेबल होते हैं। अब हम इन्हें तड़का लगाएंगे। तड़के के लिए यहाँ पर मैंने पैन में जो है एक चम्मच के करीब जो है वो ऑयल डाला है। ऑयल में जो है मैं आधे से भी कम चम्मच जो है वो जीरा डालूंगी, बहुत ही टेस्टी और एक अच्छा फ्लेवर देगा हमारे paneer 65 को। जीरा को जो है मैं थोड़ा सा जो है पका लूँगी, चटका लूँगी। अब इसमें जो है मैं, अ, बारीक कटा हुआ अदरक और बारीक ही कटा हुआ मैं लहसुन डालूंगी इसमें। बहुत ही बढ़िया टेस्ट देगा और बहुत ही बढ़िया खुशबू दे देगा हमारे paneer 65 को। और इसे अच्छे से जो है एक मिनट के लिए स्टर कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है मैं डालूंगी बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक तीखा फ्लेवर देगा हमारे paneer 65 को। अब जो है इन सब के बाद इसमें मैं डालूंगी, अ, लाल मिर्च, यानी सूखी लाल मिर्च डालूंगी। इसे जो है एक मिनट का स्टर देंगे, यानी एक मिनट फ्राई करेंगे। उसके बाद जो है इसमें मैं डालूंगी ताज़े कड़ी पत्ते।
इन्हें भी जो है एक मिनट के लिए हम एक अच्छा सा फ्राई दे देंगे, यानी एक अच्छा सा स्टर दे देंगे। उसके बाद जो है मैं इसमें डालूंगी जो पनीर हमने फ्राई करके तैयार किए थे वो पनीर मैं इसमें डाल दूंगी और इसे अच्छे से जो है पनीर को इन तड़के में जो है अच्छे से मिक्स कर देंगे। और देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं और इनका एक टेस्ट भी कितना अच्छा है। देखिए कितने ज़बरदस्त इनका कलर भी आया है paneer 65 का, फ्राई होकर कितने ज़बरदस्त तैयार हुए हैं। अब जो है इसी स्टेज पे मैं मिक्स करने के बाद डालूंगी थोड़ा सा नमक, जैसे कि मुझे नमक कम लग रहा था इसमें तो नमक मैंने डाला है ऊपर से थोड़ा सा। अगर आप चाहें तो आप इसे, अगर नमक आपकी पनीर में जो है बिल्कुल लगभग ठीक है तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। और अब मैं इसके ऊपर से डालूंगी हरा धनिया। बहुत ही एक अच्छा जो है मेरा फेवरेट है हरा धनिया, बहुत ही बढ़िया टेस्ट देता है। और इसके ऊपर से मैं अब जो है इसे क्या करूँगी, प्लेट कर दूंगी। और लीजिए हमारी paneer 65 की जो रेसिपी है वो बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही झटपट से बन जाती है और खाने में ये इतनी स्वाद होती है। अगर आप इसके ऊपर नींबू जो है वो अच्छे से छिड़केंगे तो बहुत ही बढ़िया और एकदम टेस्टी बन जाएगी ये रेसिपी। तो आप भी बिल्कुल ऐसे ही बना सकते हैं। paneer 65 की रेसिपी बहुत आसान है। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। थैंक यू वीडियो को वॉच करने के लिए।